तकनीक विकास है तकनीक विकास और ज्यान के प्रचार प्रसार का एक माध्यम भी है E-NGO Challenge South Asia Public Interest Registry तथा Digital Empowerment Foundation का एक सेयुक्त प्रयास है जो E-NGO को एक ऐसा प्लाटफॉर्म प्रदान करता है जो की सूचना संचार तकनीक, ICT तथा Digital Media का नए धंग से उप्योग कर हाशिये पर रह रहे समुदायों के सशक्तिकरण तथा विकास के लिए अपने दूरगामी लक्ष की दिशा में काम कर रहा है तक प्लाटफॉर्म प्लाटफॉर्म थे क्षच क्या कर रहे सचना स्चार धर्वर्म पहलेенного фॉर्म सुचना थंग को ऊकास्तिक का बड़े ट्रीज भलम दूर्मित्राइघ का Azra our hut पिछले चार सालों में हमें लगभग 1500 नॉमिनेशन्स मिले जिसमें से करीब 200 फाइनलिस्ट बने जिने राष्ट्रिय तथा अंतर राष्ट्रिय संस्थानों से माननिता और सम्मान मिला E-NGO Challenge 2015 में भारत सहित 8 दक्षिन एशियाई देशों से 225 नॉमिनेशन्स इन 6 निमलकित शेणियों में आए है Best Use of Website and Internet Tools Best Use of Mobile Content and Apps Best Use of E-Commerce Best Use of Software Automation and Networking Best Use of Social Media Best Use of E-Content प्रतेक नॉमिनेशन दिये गए मापदंडों के अनुसार एक कड़ी और विस्तरित प्रक्रिया से गुजरता है ताकि सबसे योग्य फाइनलिस्ट वा विजेताओं का चुनाओ किया जा सके It was interesting to go through all these very interesting cases and I believe like wherever we had doubt we again look back and discussed and jury again agreed, disagreed and now I believe that we selected the best one I'm sure the NGOs which we have selected and the NGOs which are specially mentioned by us are doing great work it will in fact set a benchmark for the others to follow E-NGO Challenge, NGO के द्वारा सामुदाइक विकास के लिए बहतर तक्नीक के उप्योग का एक पर्याय बन चुका है तक्नीक उप्योग के वेदिए प्राइब के लिए प्राइब के वेदिए झाल